हेलो दोस्तों, jsscpariksha में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम लोग computerknowledge के अगले वीडियो के बारे में पढ़ने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग कंप्यूटर_का_परिचय के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं कि यदि कंप्यूटर का सिलेबस दिया हुआ है तो कंप्यूटर के परिचय से आमतौर पर एक या दो प्रश्न अवश्य ही आएंगे, क्योंकि कंप्यूटर_का_परिचय बहुत बड़ा परिचय ऐसे चैप्टर होता है। ठीक है, और उसमें कंप्यूटर का सारा जो पास टाइम है ये भी आ जाता है। ठीक है, तो चलिए कंप्यूटर के परिचय चैप्टर को आरंभ करते हैं। देखिए, कंप्यूटर एक स्वचालित तथा निर्देशों के अनुसार कार्य करने वाला इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डेटा इनपुट करता है तथा सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम के अनुसार डेटा को प्रोसेस करके परिणाम को प्रदर्शित या संग्रहित करता है। ठीक है, कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के कंप्यूटेर, ठीक है, कंप्यूटेर शब्द से हुई है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। ठीक है, तो पहला प्रश्न यहीं से डिफिनेशन से बन जाएगा दोस्तों कि जो कंप्यूटर शब्द का उत्पत्ति हुआ है वो किससे उत्पत्ति हुआ है। चार ऑप्शन दे देगा और एक में लिखेगा गणना करना, तो आप ऑप्शन के साथ जाइएगा गणना करना। ठीक है, ये सही ऑप्शन हो जाएगा। देखिए, कंप्यूटर का विकास का इतिहास हम लोग पढ़ेंगे अभी। आधुनिक कंप्यूटरों को अस्तित्व में आए हुए मुश्किल से 50 वर्ष ही हुए हैं, लेकिन उनके विकास का इतिहास क्या है तो बहुत पुराना है। ठीक है, तो चलिए हम लोग जानते हैं। एक तरफ यहाँ पास दिया हुआ है आविष्कार, एक तरफ दिया है आविष्कारक, फिर है विशेषता और फिर है अनुप्रयोग। देखिए, अबेकस का जब आविष्कार हुआ था, ठीक है, तो उस समय का टाइम पीरियड था 1602। आविष्कारक का पता नहीं है दोस्तों, ठीक है, 1602। विशेषता इसका था कि सबसे पहला एवं सरल यंत्र था। कौन सा? तो अबेकस था। इसका प्रयोग जोड़ने व घटाने के लिए किया जाता था। अबेकस का प्रयोग 1602 में बनाया गया था और इसका प्रयोग जो है ना, ये जोड़ने और घटाने में किया जाता था और सबसे पहला और सरल यंत्र यही था अबेकस। ठीक है, देखिए आगे फिर है नेपियर्स बोन। नेपियर्स बोन्स का जो आविष्कारक हैं वो हैं जॉन नेपियर। कौन है? जॉन नेपियर। ये 1617 में इसको आविष्कार किए थे, 1617 में। इसकी विशेषता क्या थी कि 10 आयताकार पट्टियों पर 0 से 9 तक के अंक लिखे होते थे। 10 आयताकार पट्टी होता था और इसमें 0 से लेकर के 9 तक के अंक लिखा होता था। दूसरा विशेषता है, गणना के लिए प्रयोग में आने वाली प्रौद्योगिकी को रैबडोगोलिया कहते हैं। ठीक है, माने गन्ना के लिए प्रयोग में आने वाली जो चेंजिंग आया था उसको बोलते हैं रैबडोगोलिया। ठीक है, इसका प्रयोग गुना अत्यंत शीघ्रतापूर्वक की जा सकती थी। ठीक है, अबेकस का प्रयोग तो जोड़ घटाव में आ, जल्दी से किया जाता था उससे, लेकिन यदि गुना करना था तो नेपियर्स बोन का इस्तेमाल करते थे। ठीक है, चलिए आगे है पास्कलाइन। पास्कलाइन का आविष्कारक है ब्लेज पास्कल। पास्कलाइन का आविष्कारक कौन है? तो ब्लेज पास्कल। कब किए थे इसका आविष्कार? तो 1642 में। याद रखिए, पास्कलाइन ब्लेज पास्कल 1642। ठीक है, इसकी विशेषता क्या थी? यह प्रथम मैकेनिकल एडिंग मशीन है। तो प्रश्न आ जाएगा कि प्रथम मैकेनिकल एडिंग मशीन कौन सा है? तो याद रखिएगा पास्कलाइन। दूसरा विशेषता है कि यह मशीन ओडोमीटर एवं घड़ी के सिद्धांत पर कार्य करती थी। ठीक है, अनुप्रयोग संख्याओं को जोड़ने और घटाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। ठीक है, आगे देखिए, आगे है जेकार्डस लूम। जेकार्डस लूम, इसके आविष्कारक हैं जोसेफ मेरी जैकार्ड। कौन है? तो जोसेफ मेरी जैकार्ड। कब किए थे? तो 1804 में। इसकी विशेषता क्या थी? यह एक ऐसी बुनाई मशीन थी जिसमें बुनाई की डिजाइन डालने के लिए छिद्र किए हुए कार्डों का उपयोग किया जाता था। तो जो जेकार्डस लूम था ना, ये बुनाई मशीन था। यह प्रथम मैकेनिकल लूम था। यह प्रथम मैकेनिकल लूम था। कौन? तो जेकार्ड लूम। इसका प्रयोग कपड़े बुनने के लिए किया जाता था। ठीक है, आगे देखिए, आगे है एनालिटिकल इंजन। एनालिटिकल इंजन के आविष्कारक हैं चार्ल्स बेबेज। चार्ल्स बेबेज कब किए थे? तो 1837 में। चार्ल्स बेबेज को ही कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। ठीक, एनालिटिकल इंजन चार्ल्स बेबेज 1837 कंप्यूटर का जनक। चार बातें यहाँ से याद रखिए। अब देखिए इसकी विशेषता क्या थी? इस मशीन को आधुनिक कंप्यूटरों का प्रारूप माना जाता है। तो प्रश्न आएगा कि कौन सा मशीन को आधुनिक कंप्यूटरों का कॉपी या आधुनिक कंप्यूटर का प्रारूप माना जाता है? तो एनालिटिकल इंजन, याद रखिएगा। यह प्रथम जनरल पर्पज कंप्यूटर है। यह प्रथम जनरल पर्पज कंप्यूटर है। इसका अनुप्रयोग देखिए, इसका प्रयोग सभी गणितीय क्रियाओं को करने में किया जाता था। किसका? तो एनालिटिकल इंजन का। ठीक है, आगे देखिए, आगे है टेब्यूलेटिंग मशीन। क्या है? तो टेब्यूलेटिंग मशीन। इसका खोज करता है या आविष्कारक है, सॉरी आविष्कारक है हरमन होलेरिथ। कौन है? हरमन होलेरिथ। कब किए थे? तो 1890 में किए थे। इसमें संख्या पढ़ने का कार्य छेद किए हुए कार्डों द्वारा किया जाता था और एक समय में एक ही कार्ड को पढ़ा जाता था।
इसका प्रयोग 1890 में जो जनगणना किया गया था उसमें किया गया था। तो प्रश्न आएगा कि सबसे पहली बार जनगणना में किसका प्रयोग किया गया था? तो याद रखिएगा टेबुलेटिंग मशीन का प्रयोग किया गया था। किसका? तो टेबुलेटिंग मशीन का प्रयोग किया गया था। आगे देखिए, आगे दोस्तों कि मार्क वन, ठीक है, तो मार्क वन के आविष्कारक है हावर्ड आइकन। कौन है? तो हावर्ड आइकन है, 1944 में आविष्कार किए थे। ठीक है, हावर्ड आइकन याद रखिए, 1944 याद रखिए। इसकी विशेषता क्या थी? यह विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित विद्युत यांत्रिक गणना यंत्र था। ठीक है, तो यहाँ से प्रश्न आ सकता है कि विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित स्वचालित जो विद्युत पर चलता था, ठीक है, वो यांत्रिक गणना यंत्र कौन था? तो मार्क वन था। इसका प्रयोग गणनाएं करने में किया जाता था। आगे है एनिएक। देखिए एनिएक, एनिएक के आविष्कारक है जेपी एकट और जॉन मोचली, 1946 में आविष्कार किए थे। यह 20 एक्यूमुलेटर्स का एक संयोजन है। यह पहला डिजिटल कंप्यूटर था। तो बताइए कि पहला डिजिटल कंप्यूटर कौन था? तो एनिएक। पहला डिजिटल कंप्यूटर कौन था? तो एनिएक। ठीक है, इसका प्रयोग प्राइवेट फर्मों, इंजीनियर्स रिसर्च एसोसिएशन और आईबीएम में किया गया था। ठीक है, अब आगे है एडसैक। आगे कौन सा है? तो आगे है एडसैक। देखिए जॉन वान ल्यूमेन इसका आविष्कारक है जॉन वान ल्यूमेन। कब किए थे? तो उन्नीस सौ उनचास में। यह पहला प्रोग्राम संग्रहित डिजिटल कंप्यूटर था। यह पहला प्रोग्राम संग्रहित डिजिटल कंप्यूटर था तो कौन? एडसैक। ठीक है, जॉन वान ल्यूमेन उन्नीस सौ उनचास याद रखिए। यह वर्गों के पहाड़ों की भी गणना कर सकता था। ठीक है, जो भी स्क्वायर होते हैं उसके भी पहाड़ों का गणना कर सकता था। अब देखिए आगे है यूनिएक। आगे क्या है? यूनिएक। आविष्कारक है जे प्रेस्पर एकट और जॉन डब्ल्यू मोचली, उन्नीस सौ इक्यानवे में किए थे। सामान्य उद्देश्य के लिए प्रयोग किए जाने वाला प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। इसका प्रयोग वाणिज्यिक कार्य के लिए किया जाता था। फिर है I B M six five zero. ठीक है, इसका आविष्कारक है आई बी एम कंपनी उन्नीस सौ तिरपन में। यह अल्फाबेटिकल और स्पेशल कैरेक्टर्स को दो अंकों के डेसिमल कोड में परिवर्तित करके इनपुट और आउटपुट देता था।
उपयोग, पेरोल प्रोसेसिंग में उपयोग होता था और मार्केट रिसर्च एनालिसिस में इसका उपयोग होता था। अब आगे हम लोग कंप्यूटर की पीढ़ियाँ के बारे में पढ़ेंगे, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर। देखिए, आधुनिक कंप्यूटरों के विकास के इतिहास को तकनीकी विकास के अनुसार कई भागों में बांटा जा सकता है, जिन्हें कंप्यूटरों की पीढ़ियाँ कहा जाता है। ठीक है, एक साइड है पीढ़ी, फिर है वर्ष, फिर है स्विचिंग डिवाइस का उपयोग, फिर है स्टोरेज डिवाइस, फिर है गति, फिर है ऑपरेटिंग सिस्टम और फिर है भाषा। तो चलिए एक एक को करते हैं। देखिए, प्रथम पीढ़ी में जो समय काल था वो था 1940 से 56। इसमें जो स्विचिंग डिवाइस होता था वो होता था वैक्यूम ट्यूब। क्या होता था? Vacuum tube. और मैग्नेटिक ड्रम इसमें स्टोरेज डिवाइस होता था, मैग्नेटिक ड्रम। गति होता था 333 मिली सेकेंड, 333 मिली सेकेंड। ऑपरेटिंग सिस्टम था बैच ऑपरेटिंग सिस्टम। और जो भाषा था वो मशीनी भाषा था, बाइनरी नंबर था, ओ डैश एस और वन डैश एस। ठीक है, चलिए आगे है द्वितीय में 1956 से लेकर के तिरसठ तक स्विचिंग डिवाइस इसमें ट्रांजिस्टर का उपयोग होता था। किसका? ट्रांजिस्टर का। और स्टोरेज डिवाइस ग्रुप में magnetic core technology, magnetic core technology. गति था 10 माइक्रो सेकेंड। गति क्या था? 10 माइक्रो सेकेंड। और मल्टीटास्किंग टाइम शेयरिंग था यह, multitasking time sharing operating system इसमें you, use होता था। भाषा था असेंबली भाषा और उच्च स्तरीय भाषा। फिर है तृतीय पीढ़ी में चौंसठ से लेकर के इकहत्तर इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल किया जाता था। तृतीय पीढ़ी में इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल किया जाता था, आईसी का। ठीक है, मैग्नेटिक कोर इसमें स्टोरेज डिवाइस था। गति था 100 नैनो सेकेंड। गति क्या था? 100 नैनो सेकेंड। ऑपरेटिंग सिस्टम था रियल टाइम और टाइम शेयरिंग। और इसकी जो भाषा था वो फोर्ट्रान और कोबोल आदि था। फोर्ट्रान और कोबोल आदि भाषा इसमें था। चतुर्थ पीढ़ी में आ जाएगा 1971 से लेकर के वर्तमान तक इसका उपयोग होता है। ठीक है, बड़े पैमाने पर इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल और माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल, सेमीकंडक्टर मेमोरी और विचेस्टर डिस्क होता था। 30 पिको सेकेंड इसका गति। टाइम शेयरिंग नेटवर्क इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम था और फोर्ट्रान सेवन सेवन और पास्कल और एनडीए और कोबोल सेवन फोर इसकी भाषा था। और जो पंचमन चल रहा है, पंचम वर्तमान, ठीक है, वर्तमान अभी है और आगे तक भी चलेगा यह। तो सबसे बड़े पैमाने पर ऑप्टिकल डिस्क इंटीग्रेटेड सर्किट का इसमें इस्तेमाल होता था।
एक मिनट, सॉरी, सबसे बड़े पैमाने पर इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल पांचवीं पीढ़ी के कंप्यूटर में किया जाता था और इसमें जो स्टोरेज डिवाइस होता था उसमें ऑप्टिकल डिस्क का उपयोग होता था, ठीक है। और ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता था वो नॉलेज इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग सिस्टम होता था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए, आगे है दो दिसंबर प्रतिवर्ष विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है। दो दिसंबर को प्रतिवर्ष विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है। आधुनिक कंप्यूटर का जनक एलन ट्यूरिंग को कहा जाता है। आधुनिक कंप्यूटर का जनक एलन ट्यूरिंग को कहा जाता है। पहला computer architecture John von Neumann 1948 में प्रस्तुत किया। पहला computer architecture John von Neumann द्वारा 1948 में प्रस्तुत किया गया। एडसैक वह प्रारंभिक ब्रिटिश कंप्यूटर था जो डिजिटल संग्रहित प्रोग्राम, डिजिटल स्टोरेज प्रोग्राम पर आधारित था। आगे है कंप्यूटर का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर। कंप्यूटरों को उनकी रूपरेखा, कामकाज, उद्देश्यों तथा प्रयोजनों इत्यादि के आधार पर विभिन्न वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। तो चलिए इसको बांटते हैं हम लोग। कंप्यूटर का वर्गीकरण देखिए, एक तो आकार के आधार पर, एक अनुप्रयोग के आधार पर। आकार के आधार पर micro computer, mini computer, main frame computer और सुपर कंप्यूटर। उपयोग के आधार पर एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और हाइब्रिड कंप्यूटर। आकार के आधार पर, आकार के आधार पर कंप्यूटर के निम्न प्रकार होते हैं जिनका संक्षिप्त विवरण नीचे किया गया है। पहला है माइक्रो कंप्यूटर। देखिए, ये कंप्यूटर आकार में इतने छोटे होते हैं कि डेस्क पर सफलतापूर्वक रखा जा सकता है। इन्हें कंप्यूटर ऑन ए चिप भी कहा जाता है। आधुनिक युग में माइक्रो कंप्यूटर फोन के आकार और पुस्तक के आकार तथा घड़ी के आकार में भी उपलब्ध है। इन कंप्यूटरों का उपयोग मुख्यतः व्यवसाय तथा चिकित्सा के क्षेत्र में किया जाता था, ठीक है, किया जाता है। उदाहरण के लिए I M A C, I B M और पी एस ऑब्लिक टू। देखिए, माइक्रो कंप्यूटर जो होते हैं ना, वो कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। पहला है डेस्कटॉप कंप्यूटर या पर्सनल कंप्यूटर, दूसरा है नोटबुक कंप्यूटर, तीसरा है हैंड हेल्ड कंप्यूटर या पॉम टॉप, फिर है टेबलेट कंप्यूटर, फिर है personal digital assistant. Mini computer, मध्य आकार के इन कंप्यूटरों की कार्यक्षमता तथा कीमत दोनों ही माइक्रो कंप्यूटर की तुलना में अधिक होती है, ठीक है, जिस कारण ये व्यक्तिगत प्रयोग में नहीं लाए जाते हैं। इसके उदाहरण जो है वह है H P nine triple zero, I B M one seven और D E C P O P eleven.
चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है इसके बाद मेन फ्रेम कंप्यूटर। देखिए, ये कंप्यूटर आकार, कार्य क्षमता और कीमत में मिनी तथा माइक्रो कंप्यूटर से अधिक बड़े होते हैं, जो मेन फ्रेम कंप्यूटर होते हैं। अतः बड़ी कंपनियों तथा बैंकों या सरकारी विभागों में एक केंद्रीय कंप्यूटर के रूप में इनका प्रयोग होता है। इसके उदाहरण है I B M three seven zero, I B M S oblique three ninety, UNIVAC one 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 zero E T C. फिर है सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर सर्वाधिक गति, संग्रह क्षमता एवं उच्च वा उच्च विस्तार वाले होते हैं। इनका आकार एक सामान्य कमरे के बराबर होता है। विश्व का प्रथम सुपर कंप्यूटर के रिसर्च कंपनी द्वारा सन उन्नीस सौ छिहत्तर में विकसित क्रे वन था। कौन सा था? क्रे वन था। भारत के पास भी एक सुपर कंप्यूटर है जिसका नाम परम है। इसका विकास सी डी ए सी ने किया था। इसका विकसित रूप परम युवा सेकेंड के भी तैयार कर लिया गया है। सुपर कंप्यूटर का मुख्य उपयोग मौसम की भविष्यवाणी करने, एनिमेशन तथा चलचित्र का निर्माण करने, अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजने और शोध प्रयोगशालाओं में शोध व खोज करने आदि के कार्य में किया जाता है। आगे है इसका सिद्धांत। भारत का पहला कंप्यूटर था जो सिद्धार्थ था ना, सॉरी, जो सिद्धार्थ था वो भारत का पहला कंप्यूटर था। कौन था? तो सिद्धार्थ। भारत का पहला कंप्यूटर कौन था? तो सिद्धार्थ था। आगे देखिए, क्रे वन विश्व का पहला सुपर सुपर कंप्यूटर था। क्रे वन क्या था? विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर था जिसका निर्माण सी मोर क्रे ने उन्नीस सौ छिहत्तर में किया था। तो तीन प्रश्न देखिए, क्रे वन क्या था? तो विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर था। सिद्धार्थ क्या था? तो भारत का पहला कंप्यूटर था। क्रे वन का आविष्कारक कौन है? तो सीमोर क्रे। क्रे वन का आविष्कार कब किया गया था? तो उन्नीस सौ छिहत्तर। ठीक है, आगे देखिए, सागा टू ट्वेंटी एक सुपर कंप्यूटर है जो ग्राफिक्स प्रोसेस यूनिट वास्तुकला दो सौ बीस टेराफ्लोप्स केसा एरोस्पेस को संबोधित करता है। यह भारतीय अंतरिक्ष और अनुसंधान संगठन द्वारा बनाया गया है। आगे है परम युवा सेकेंड, एक आधुनिक मशीन है जो कि परम की एक श्रृंखला है। इसका निर्माण C dash D A C Pune द्वारा स्थापित किया गया। यह 524 टेराफ्लोप्स की गति पर कार्य करता है। आगे है तिया, तियाने टू, यह विश्व का सबसे तेज कार्य करने वाला सुपर कंप्यूटर है। कौन? तिहाने ते टू, जिसका शुभारंभ चाइना की एन यू डी टी यूनिवर्सिटी द्वारा सन 2013 में किया गया। यह कायलिन लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ three three point eight six petaflops पर निर्भर है। आगे है भारत का सबसे तेज तथा पहला multi platform super computer Pratyush. Pratyush का आईआईटीएम पुणे में अनावरण किया गया था। आगे है कार्य के आधार पर। कार्य के आधार पर कंप्यूटर तीन प्रकार के होते हैं, जिसका संक्षिप्त विवरण नीचे है। पहला है एनालॉग कंप्यूटर। भौतिक मात्राओं जैसे दाब, तापमान, लंबाई, पारे इत्यादि को नाप कर उसके परिणाम को अंक में प्रस्तुत करने के लिए एनालॉग कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है, क्योंकि ये कंप्यूटर मात्राओं को अंकों में प्रस्तुत करते हैं, इसलिए इनका उपयोग विज्ञान और इंजीनियरिंग क्षेत्रों में अधिक किया जाता है। उदाहरण के लिए स्पीडोमीटर और भूकंप सूचक यंत्र, उसमें एनालॉग कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। आगे है डिजिटल कंप्यूटर। अंकों की गणना करने के लिए डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। आधुनिक युग में प्रयुक्त अधिकतर कंप्यूटर डिजिटल कंप्यूटर की श्रेणी में ही आते हैं। ये कंप्यूटर ये इनपुट किए गए डेटा और प्रोग्राम्स को जीरो और वन में परिवर्तित करके इन्हें इलेक्ट्रॉनिक रूप में प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, चलिए आगे है इसके बाद डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग। डिजिटल कंप्यूटर का उपयोग व्यापार में, घर के बजट में, एनिमेशन के क्षेत्र में और विस्तृत रूप से किया जाता है। उदाहरण के लिए डेस्कटॉप कंप्यूटर और लैपटॉप। आगे है hybrid computer. Hybrid computer analogue और डिजिटल कंप्यूटरों का मिश्रित रूप होता है। इसमें इनपुट और आउटपुट एनालॉग के रूप में परंतु रूप में होता है, परंतु प्रोसेसिंग डिजिटल रूप में होता है। चिकित्सा के क्षेत्र में इसका सर्वाधिक उपयोग होता है हाइब्रिड कंप्यूटर का। इसे ईसीजी तथा डायलिसिस मशीन आदि इसमें उपयोग होता है। आगे है कंप्यूटर के अनुप्रयोग। देखिए, आधुनिक युग में शायद ही शायद ही कोई ऐसा क्षेत्र हो जहां कंप्यूटर का प्रयोग न हुआ हो। मुख्य आ, कुछ मुख्य क्षेत्रों में कंप्यूटर का अनुप्रयोग निम्नलिखित है, जैसे शिक्षा में इंटरनेट के माध्यम से हम किसी भी विषय की जानकारी कुछ ही क्षणों में प्राप्त कर सकते हैं। मल्टीमीडिया के विकास और इंटरनेट की सुलभता ने कंप्यूटर को विद्यार्थियों के लिए अत्यंत उपयोगी बना दिया है। आगे है संचार, कम्युनिकेशन। कंप्यूटर के प्रयोग ने संचार के क्षेत्र में इंटरनेट के प्रयोग को संभव बनाया। आधुनिक संचार व्यवस्था की तो कंप्यूटर के अभाव में कल्पना भी नहीं की जा सकती। टेलीफोन और इंटरनेट ने संचार क्रांति को जन्म दिया है, परंतु प्रासिकी संचरण, ठीक है, में भी कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है।
आगे है उद्योग के बारे में। बहुत सारे औद्योगिक संस्थान जैसे स्टील, केमिकल, तेल कंपनी आदि कंप्यूटर पर निर्भर हैं। संयंत्र प्रक्रियाओं के वास्तविक नियंत्रण के लिए भी कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। फिर है मनोरंजन। मनोरंजन के क्षेत्र में कंप्यूटर का उपयोग प्रायः सिनेमा, टेलीविज़न कार्यक्रम, वीडियो गेम इत्यादि में के रूप में किया जाता है। मल्टीमीडिया के प्रयोग ने तो कंप्यूटर की बहुआयामी बना दिया है कंप्यूटर को। पांचवा है वायुयान तथा रेलवे आरक्षण। एक स्थान से दूसरे स्थान पर वायुयान तथा रेलवे द्वारा जाने के लिए आरक्षण कंप्यूटर द्वारा ही किए जाते हैं तथा कंप्यूटर द्वारा ही हम घर बैठे निर्धारित समय को भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आगे है स्वास्थ्य। चिकित्सा के क्षेत्र में कंप्यूटर का अनुप्रयोग विभिन्न शारीरिक रोगों का पता लगाने के लिए किया जाता है। रोगों का विश्लेषण तथा निदान भी कंप्यूटर द्वारा संभव है। आधुनिक युग में एक्सरे, सीटी स्कैन, अल्ट्रासाउंड इत्यादि विभिन्न जांचों में कंप्यूटर का प्रयोग विस्तृत रूप से हो रहा है। फिर है बैंक्स। बैंकिंग क्षेत्र में कंप्यूटर के अनुप्रयोग ने क्रांति ही ला दी है। आज बैंकों के अधिकांश कार्य जैसे ऑनलाइन बैंकिंग, एटीएम द्वारा पैसा निकालना, चेक का भुगतान, रुपया गिनना इत्यादि कंप्यूटर के द्वारा ही सहज हो गया है। आगे है विज्ञान और इंजीनियरिंग। कंप्यूटर का उपयोग कठिन गणितीय और वैज्ञानिक गणनाओं को करने में किया जाता है। इसके अतिरिक्त कंप्यूटर कई तरह के रिकॉर्ड का संग्रहण करने और अकाउंट्स और पुस्तकालय में किताबों या पत्रिकाओं को सहेजने में भी सहायता करता है। अब आगे है इस चैप्टर से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। चलिए प्रश्न नंबर एक देखिए। प्रश्न नंबर एक है कि प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों के लिए निम्नलिखित में से किसे परिपथ में के रूप में प्रयोग किया जाता है? किसे परिपथ के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो वैक्यूम ट्यूब को। किसको? वैक्यूम ट्यूब को। आगे देखिए, सुपर कंप्यूटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस अनुप्रयोग के लिए किया जाता है? किसके लिए किया जाता है? तो मौसम पूर्वानुमान के लिए। किसके लिए? मौसम पूर्वानुमान के लिए। आगे देखिए, आगे है कि कंप्यूटर हेतु आवश्यक आईसी चिप सामान्यतः है। कंप्यूटर हेतु आवश्यक आईसी चिप सामान्यतः क्या है? तो वो है दोस्तों आपका सिलिकॉन निर्मित होते हैं। किससे निर्मित होता है? तो सिलिकॉन से निर्मित होता है। ठीक है, चलिए हम लोग इधर वाला प्रश्न भी करते चलते हैं, दोनों एक ही डिस्प्ले में हो जाएगा। ठीक है, देखिए इधर वाला है कि तिहानी वन ए जो कि दुनिया के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर में से एक है, उसे किस देश ने विकसित किया है? तो बताना है कि इसको किस देश ने विकसित किया है, तो चीन ने।
फोर नंबर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा, सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है? ठीक है, तो है सुपर कंप्यूटर। कौन है? सुपर कंप्यूटर। पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा था जो मूर स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग, ठीक है, में बनाया गया? ठीक है, तो ये कौन सा सुपर कंप्यूटर था? तो एडवैक था। आगे देखिए, आगे है कि चार्ल्स बेबेज द्वारा डिजाइन किया गया प्रथम यांत्रिक कंप्यूटर कहलाता है। ठीक है, तो उसको क्या कहते थे? तो उसको एनालिटिकल इंजन कहते थे। आगे देखिए, आगे है इसके बाद बारह नंबर का प्रश्न कि एनिएक था, एनिएक था तो क्या था? एक इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। निम्नलिखित में से कौन सी तीसरी पीढ़ी संगणक का मुख्य इलेक्ट्रॉनिक जो है वो है? ठीक है, तो कौन है तीसरी पीढ़ी का? वो है इंटीग्रेटेड सर्किट। अबेकस परफॉर्म कर सकता है, अबेकस परफॉर्म कर सकता है तो जोड़ने में और घटाने में, यानी कि दोनों में। विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कौन है? विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर है क्रेवन। आगे देखिए, कंप्यूटर तीन, सॉरी, कंप्यूटर निम्न में से कौन सा कार्य नहीं करता? कौन सा कार्य नहीं करता है? तो अंडरस्टैंडिंग नहीं करता है कंप्यूटर। आगे है, भाषा का पहला सुपर कंप्यूटर है, भाषा का पहला सुपर कंप्यूटर कौन है? तो परम है। कौन? परम है। आगे देखिए, आगे है इसके बाद कि इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया? ठीक है, तो इसका आविष्कार दोस्तों एलन एम ट्यूरिंग ने किया। आगे है सोलह कि सबसे छोटा और सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है जो मासिक आ, की तरह कार्य कर, सॉरी, मस्तिष्क की तरह कार्य करता है। ठीक है, जो मस्तिष्क की तरह कार्य करता है वह है क्वांटम कंप्यूटर। कौन है? Quantum computer. नाइन देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है, ठीक है, और उसके संदर्भ में आंसर देना है। ठीक है, देखिए तो नाइन का जो है वो है कि super computer Saga twenty twenty two twenty दो सौ टी प्लेटफॉर्म टी फ्लोप्स से अधिक गति से निर्धारित करते हैं, तो ठीक है। विश्व के पाँच सौ टॉप सुपर कंप्यूटर की सूची में भारत के केवल दो सुपर कंप्यूटर शामिल है, ये भी ठीक है, यानी कि केवल सी ठीक है। आगे देखिए, आगे है कि सबसे छोटा और सबसे तेज चलने वाला कंप्यूटर कौन सा है जो मस्तिष्क की तरह कार्य करता है। ठीक है, तो अभी जस्ट बताए थे क्वांटम कंप्यूटर। फिर है कि सबसे तेज भारतीय कंप्यूटर कौन सा है जो हाल ही में इसरो द्वारा विकसित किया गया है। ठीक है, तो है सागा टू ट्वेंटी। पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर की विशेषता बताना है, तो वो है दोस्तों कृत्रिम बुद्धि, और ऐसे कंप्यूटर जो पोर्टेबल होते हैं और यात्रा करने वाले प्रयोक्ताओं के लिए सुविधाजनक होते हैं। ठीक है, इसको बोलते हैं लैपटॉप। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलेंगे हम लोग कंप्यूटर ज्ञान से संबंधित अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।